स्तु, सपनों की व्याख्या का अर्थ व्यक्ति के अन्वबों, भावनाओं और मानसिक इस्तिती पर निर्वर करता है। जब आप सपनी में अपनी ननत को रोते हुए देखती हैं, तो इसके कई संभावित अर्थ हो सकती हैं, आईए जानती हैं। पहले संकेत की अनुसार सपनी में ननत को रोते हुए देखना इस बात का संकेत हो सकता है कि आप उनके साथ घहरे भावनात्मक संभन्द रखती हैं। यह सपना दिखा सकता है कि आपकी मन में उनके प्रती सहानुगुती और देखवाल की भामना है, सायद आपकी मन में उनके लिए चिंता है या आप उनकी किसी समस्या को लेकर बहुत परिसान है जिस कारण ऐसे सपनी आ जाते हैं। दूसरे संकीत के अनुसार यह अनसुलजे मुद्डे या चिंताओं को दिखाता है। यह सपना इस बात का प्रतीक हो सकता है कि आपकी और आपकी ननत के बीच कोई अनकहा या अनसुलज़ा मुद्दा है अगर हाली में आपके बीच कोई मदबेद या असहमती हुई है तो इस तरह का सपना आपकी चिंताओं को दर्शा सकता है यह इस बात का संकीत हो सकता है कि आप उनकी emotional condition को लेकर चिंतित हैं बले ही उन्होंने इसे खुल कर नहीं बताया हो। तीसरे संकेत के अनुसार कभी-कभी सपने में दूसरों को रोते हुए देखना बास्तम में आपकी अपनी भापनाओं और दुखों का प्रती हो सकता है। कि आप खुद किसी मुद्य को लेकर दुखी हैं और ये भापना सपनी में ननत के रूप में प्रकट हो रही है। अगर आपकी ननत किसी कठिन समय से गुजर रही है तो आपका अपचेतन मन इस भावना को जाक्रत कर सकता है कि उन्हें आपकी मदद या समर्थन की आवसकता है। पांच में संकीत की अनुसारी भविस्य की चिंता को दिखाता है। कभी-कभी सपने किसी आप प्रत्यासित घटना या बदलाब का संकेत देती हैं अगर आप अपनी ननत की जीवन में किसी संभावित समस्य चुनोती को लेकर चिंतित हैं तो यह सपना उन चिंताओं का प्रत प्रत्यादी